मुहला गाम के पास मिले बुजुरुग को समाज सेवी राजेंदर ने पहुँचाया घर दो दिनों से था लापता केसरी सिंकुर कस्बे के समीपरती गाम मुहला में भटकते हुए घूम रहे बुजुरुग को समाज सेवी राजेंदर इंसा ने पांच जड़ स्थी तो उसके घर पर सकुशन की पुछा दिया गस्बे के समाच से भी राजेबन पूंसा ने बताया कि गाव महला के मास्टर बोर्ड सिंग में फोन कर बताया कि एक 85 वर्ष बजुर्ग बटकता हुआ यहां धुन रहा है सुचना मिलने पर मौके पफ़ूच करके उसे केसी सिंटों की आस्टर में लाया गया यहां पर कि उसका शुटी गई तो उसमें पांच जड का होना बताया इस पर अपले साथी रुमर्ट को गाड़ी का बुला करके उसमें उस बुजुर्ग को बैठा कर पांच जड ले जाया गया जहां देर रातरी उसे ढूंटे ढूंटे उसके परिवार से निगवा दिया गया उसके शिनाक्त मौन सिंग के रूप में हुई है वहीं उनके परीजर ने उसे पहचाल दर के पांच रख लिया है उनके बेटे पुटा सिंग ने बताया कि वे व्रद होने के खांड मानसिक होगी हो गए है और बिना बताय ही कहीं चले जाते है अब उनका पूरण के अच्छी प्रेंसे धान रखा जाएगा मोहन सिंग करीबर 85 वर्षिये हैं और विद होने के कारण अकसर अपना मानसिक संतुन को बैठते हैं लेकिन राजेंदर जैसे वेक्टी उन्हें अपनी परिवार से मिलाकर एक अनूथी मिसाल कायम कर रहे है राजेंदर की ओर से यह 104 वेक्टी है जिसे मानसिक्ता के कारण बिछुड जाने के बाद उन्हें घर पर पहुचाया गया है बाद पर द्हार है तुसी माता जाना दे नौं तुसी अधा समाल रखनी है ठीक ना किसे पासे नी जाना चाहिए और शोडी जुमवारी है जिसी तुक है सेतार जी मात्रट पिता सब तो बढ़ी सेवा हुं दिये आज बाद आप से नीजर द बाद ऐसे नहीं अजाए ने नौट वाइफ हो जुगा बंदा सही है जो मैं जो जो लुटिक है नो मैं दो बंदा ही है निसी कोई